तो चलिए अब हम एक नए सब्जेक्ट के साथ में स्टार्ट करते हैं आपके सेकेंड येर में थर्ड सिमिस्टर का ये सब्जेक्ट है ठीक है? कंस्ट्रक्शन मटेरियल जो सब्जेक्ट है आपकी सिविल इंजिनेरिंग में बहुत ही जादा इंपोटेंट सब्जेक्ट है क्योँ है इंपोटेंट? क्योँकि हम कोई सा भी अगर कंस्ट्रок्शन करना है तो उसके लिए मटेरियल की रिखार्मेंट तो हर कंस्ट्रक्शन के लिए तो यही subject हमें बताता है कौन सा subject बनाता है construction material subject ही हमें जो भी construction के सारे material से उनके बारे में दिखाता है तो यह तो हो गया इसका practical important इसके अलावा इसका और क्या importance है जैसे आप आगे चलके आप competitive exams की तियारी करेंगे SSC JEE, AE और जो भी IES वगेरा की तो जो हमारा SSC JEE का जो paper होता है उसमें objective paper में 25% marks के question सिर्फ और सिर्फ construction material से आते हैं तो आप समझ जाईए कि यह subject कितना जादा important है चलिए अब बात कर लेते हैं इसके syllabus की ठीक है तो मैं जो syllabus यूज़ करने वाला हूँ लेकिन जो मैं पढ़ाने वाला हूँ वो सारी universities के लिए applicable है जो की इंडिया में है मैं जो syllabus सिर्फ reference point of view के लिए use करना हूँ इस university का तो हमारे पास syllabus में इसमें 5 units है कितनी units है हमारे पास है 5 units है पांचों की पांचों units इसमें theoretical unit है इसमें इसे numerical question नहीं आता है theoretical question ही आता है ठीक है तो आप क्या है पिछले 5 years के papers को एक बार देख लीजेगी किस तरीके के पेपर किस तरीके का कोश्चन पेपर आता है किस तरीके के कोश्चन सा आते हैं ठीक है चलिए फिर हम हम स्टार्ट करेंगे next class से हमारा construction materials